हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Gurpreet, punjabi kitchen में आपका वेलकम है। सो आज मैं बनाने जा रही हूँ beet dosa masala dosa, beet masala dosa. So इसकी फुल रेसिपी मेरे वीडियो के अंत तक देखिएगा कि मैंने ये कैसे बनाया है। टमाटो के साथ में मैंने चटनी सर्व की है। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। बीट डोसा बनाने के लिए मैंने नमक अपने स्वाद अनुसार आप ऐड कर सकते हो। तीन से चार मैंने बॉयल आलू करके रख लिए, चने की दाल मैंने ली, इसको मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रख लिया था। Kari leaves लिए हैं मैंने चार से पाँच, धनिया थोड़ा सा कट करके ले लिया है मैंने। तो इसमें थोड़ी सी हम सिर्फ हल्दी ऐड करेंगे। अब हम फ्लेम लेते हैं, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालते हैं, इसको हम स्प्रेड कर देंगे। सो ऑयल हमारा स्प्रेड हो गया, अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें वन एंड हाफ टी स्पून में jeera ले लूँगी, वो फ्राई हो जाएगा तो इसमें Rai ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। Rai के बाद हम करी पत्ता ऐड करेंगे, चार से पाँच लीव्स करी पत्ता लेंगे। जब वो अच्छे से फूटने लगेगा उसके बाद हम इसको इसमें जो चने की दाल मैंने भिगो के रखी थी वो ऐड करेंगे। इसको कम से कम सात से दस मिनट के लिए भूजेंगे अच्छे से कि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। साथ में हम salt ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हो। जब ये अच्छे से भुन जाएगी तो इसमें थोड़ी सी हम हल्दी ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून तक आप हल्दी ऐड कर सकते हो। जो आलू बॉईल करके रखे थे वो मैंने कट कर लिए हैं और इसको हम ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद जो पाव भाजी का कश होता है उससे हम इसको अच्छे से स्मैश कर देंगे कि इसमें कोई भी आ, मतलब बड़ा आलू का पीस नहीं रहे। अच्छे से वो स्मैश हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा तो हमारा ये मसाला रेडी हो जाएगा। स्मैश करते करते कम से कम इसको हम पाँच से सात मिनट के लिए धीमे आंच पे पकने देंगे, क्योंकि आ, क्योंकि जो आलू है और चने पूरा जो करी पत्ता जो हमने मसाला रेडी किया है उसका पूरा टेक्सचर इसमें बैठ जाना चाहिए। अब हम एक तरफ डोसे का better ले लेते हैं। डोसे का better बहुत ठीक है, इसको थोड़ा सा हम पतला करेंगे। इसके लिए मैंने बीट का जूस मतलब बीट का जूस रेडी करके रखा है, वो मैंने ऐड कर दिया है। बीट का जूस आप रेडी कर सकते हो, इसमें डाल सकते हो। अगर आपको चाहिए तो आप सादा भी यूज़ करते हो कर सकते हो। अगर बच्चे आपका बीट का जूस नहीं पी सकते तो आप उनको डोसे में ऐसे ऐड करके खिला सकते हो। बहुत हेल्दी होता है बच्चों के लिए, इवन बड़ों के लिए भी बहुत हेल्दी ये चीज़ है। अब मैं एक पैन में ले लूँगी, उसको गर्म कर लिया है, डोसे का better मैंने फैला दिया है। इसमें थोड़ा सा हम बटर ऐड करेंगे, सांभर मसाला लेंगे फ्लेवर के लिए और उसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जब ये स्प्रेड हो जाएगा उसके बाद जो मैंने मसाला रेडी करके रखा वो मसाला लेंगे, मसाला इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। मसाला स्प्रेड अच्छे से हो जाएगा और इसको अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे डोसे को। और डोसा जो है हमारा तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम इसको हाफ फ्लेम पे रख देंगे और ये मसाला स्प्रेड हो जाएगा तो क्रिस्पी जब नीचे से हो जाएगा तो हमारा डोसा रेडी हो जाएगा।
बीट, अगर बच्चे बीट ऐसे नहीं खाते या बीट का जूस नहीं पीते तो आप डोसे में या इडली में उसको मिक्स करके आप जूस बना के ऐड कर दोगे तो वो खाने में भी टेस्ट आएगा और साथ में बहुत हेल्दी होता है ये, तो बच्चों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। सो मेरा डोसा रेडी हो चुका है। अब इसको मैं टमाटो की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। टमाटो की चटनी की फुल वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी, इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टमाटो चटनी का, आप उस पर जाके डायरेक्टली भी ये चटनी शेयर देख सकते हो। सो अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो के एंड में लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye friends.